डेट है आज 21 मार्च 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है कुछ इकोनॉमिक टर्म न्यूज में थी जो प्रीलिम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे लॉन्ग टर्म repo ऑपरेशन क्या है, Tri-party repo एक है वो क्या है, इनके बारे में जानेंगे। देखो डिटेल में अगर आपको देखना है एलटीआरओ क्या है तो इकोनॉमी की प्लेलिस्ट में लेक्चर बना हुआ है, वहाँ प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो। हम यहाँ पे ब्रीफली डिस्कस करेंगे। पहले जानते हैं repo के बारे में, repo क्या होता है। repo रेट तो आप जानते हो सब। अगर मान लो कोई कॉमर्शियल शेड्यूल बैंक है जैसे एसबीआई है, पीएनबी है, ये अगर आरबीआई से, हमारा जो सेंट्रल बैंक है reserve bank of India, RBI से लोन लेते हैं और लोन लेने के बाद इसे चुकाएंगे, कुछ ब्याज देंगे, जो ब्याज की दर है, इंटरेस्ट रेट है, उसे बोलेंगे repo रेट। यानी कि अगर एसबीआई आरबीआई से या पीएनबी आरबीआई से लोन लेता है और उस लोन को चुकाता है इंटरेस्ट के साथ, उस इंटरेस्ट रेट को बोलेंगे repo रेट। और ये शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं। repo रेट पे अगर कोई ब्याज लेता है तो शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, यानी कि लगभग चौदह दिन के लिए, चौदह दिन से ज़्यादा नहीं हो सकते, चौदह दिन से कम ही होंगे। अच्छा, फिर ये लॉन्ग टर्म क्या है, जैसा इसके नाम में अगर repo रेट पे ही आरबीआई लंबी अवधि के लिए ब्याज दे, वो ये लॉन्ग टर्म repo ऑपरेशन। इसमें लॉन्ग टर्म कितना है, वन टू थ्री ईयर हो सकता है, एक से तीन साल तक के लिए ब्याज दे सकती है आरबीआई कॉमर्शियल बैंकों को। इसका टारगेट है जो L T R, L T R O का ये है कि सेंट्रल बैंक चाहता है कि जो फंड अवेलेबल हो और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आए। जैसे अगर मान लो ये एसबीआई है, पीएनबी है, इनके पास ज़्यादा फंड होगा, ये ब्याज ले लेंगे आरबीआई से, इनके पास ज़्यादा फंड होगा तो फिर आगे ये ब्याज ज़्यादा देंगे। कोई मान लो कंपनी लेना चाहे ब्याज और फिर वो इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो आगे इन्वेस्ट कर सकती है। तो एलटीआरओ देखो ये पहली बार यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने इंट्रोड्यूस किया था 2008 में, जब सॉवरेन डेट क्राइसिस आया था 2008 में, उस टाइम पे। और आरबीआई ने भी इसको हमारे इंडिया में इंट्रोड्यूस किया लॉन्ग टर्म repo ऑपरेशन को। तो क्या है ये हमने जान लिया, पूरा डिटेल में इसके बारे में जानना है तो आप इकोनॉमी की प्लेलिस्ट में देखना। नेक्स्ट एक टर्म है Tri-party repo। ये क्या है, जैसा इसके नाम में आ रहा है ट्राई पार्टी, यानी कि इसमें देखो अगर कोई भी बैंक है या कोई भी मान लो उधार लेना चाहता है, उसकी गारंटी कौन देगा, थर्ड पार्टी देगा। ट्राई पार्टी मतलब तीसरी कोई पार्टी है वो गारंटी देगा। ये Tri-party repo है जो, ये एक repo कॉन्ट्रैक्ट ही है जिसमें थर्ड पार्टी जो होती है जिसे ट्राई पार्टी एजेंट बोलते हैं, बोरोअर लेंडर से अलग होती है, उधार लेने वाला और उधार देने वाला लेंडर, इन दोनों से अलग कोई पार्टी है उसे बोलेंगे थर्ड पार्टी या ट्राई पार्टी एजेंट। ये इंटरमीडिएरी की तरह काम करता है, बिचौलिए की तरह, यानी कि जो लेनदार है और जो देनदार है उन दोनों के बीच में एक तरह से संपर्क कराता है।
और इसमें जैसे मान लो कोलेटरल देना है, मतलब कुछ गिरवी रखना है या पेमेंट करनी है, सेटलमेंट करना है, या कस्टडी मैनेजमेंट ट्रांजैक्शन का, ये सब देखता है थर्ड पार्टी एजेंट। तो Tri-party repo क्या हो गया, ये फाइनेंशियल मार्केट का ही इंस्ट्रूमेंट है, जैसे मार्केट repo होता है, लेकिन सेंट्रल बैंक का repo की तरह नहीं है, क्योंकि इसमें थर्ड पार्टी इन्वॉल्व है, थर्ड पार्टी इन्वॉल्व है। और कौन-कौन बन सकती है थर्ड पार्टी? थर्ड पार्टी ये बन सकती है। देखो इसमें क्या है, आरबीआई ने ऑथराइज किया हुआ है कि ये पार्टी थर्ड पार्टी की तरह काम कर सकती है, लोन दिलाने में बीच में बिचौलिए की तरह काम कर सकती हैं। जैसे शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक, जैसे एसबीआई है, ये थर्ड पार्टी बन सकता है। ये मान लो किसी दूसरे बैंक को लोन दिलाना चाहे, छोटा बैंक है कोई, और लोन दिलाना चाहिए आरबीआई से, तो एसबीआई उसकी गारंटी लेगा कि मैं बीच में हूँ, इस तरह से थर्ड पार्टी एजेंट हो जाएगा। या कोई कोलेटरल है, जैसे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं, कॉरपोरेट सिक्योरिटीज़ हैं, ये भी हो सकती हैं थर्ड पार्टी। गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या होते हैं, जैसे ये कागज़ है, इस पे लिखा है गवर्नमेंट सिक्योरिटी, कितने की है, रेट लिखा होगा, क्या है, सब कुछ लिखा होगा इस पर। ऐसे ही कॉरपोरेट की सिक्योरिटीज़ होती हैं, किसी कंपनी की सिक्योरिटी, सिक्योरिटी पेपर बोल सकते हो आप। तो इस तरह से ये भी एलिजिबल है थर्ड पार्टी एजेंट बनने के लिए। यानी कि इनको बीच में रख दिया जाएगा कि अगर मान लो लोन नहीं चुका पाया तो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी दे दी जाएंगी उसको। तो यही है इसमें। नेक्स्ट टॉपिक है raccoon dogs. और देखो repo के बारे में डिटेल में जानना आपको, repo रेट क्या है पूरा डिटेल में, या रिवर्स repo रेट या सीआरआर, ये सब क्या है, इनके बारे में इकोनॉमी की प्लेलिस्ट में बहुत ही सिंपल भाषा में और कई तरीके से डिफरेंट डिफरेंट वे में समझाया हुआ है, वहाँ पे आप देख सकते हो। अगर वो लेक्चर आपने देख लिया तो कभी भी इनसे आया हुआ क्वेश्चन गलत नहीं होगा, और इनसे हर बार क्वेश्चन आता ही आता है, चाहे कोई भी एग्जाम हो। नेक्स्ट टॉपिक है raccoon dogs. ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है सिर्फ। ये देखो इसके जेनेटिक डेटा की एनालिसिस की है अभी। चाइना का वुहान जो सिटी है, जहाँ से देखो कोरोना वायरस इमर्ज हुआ था। तो अभी देखो इसकी जब एनालिसिस की है इस डॉग के जेनेटिक डेटा की, तो ये पाया कि कोरोना वायरस ना हो सकता है इस raccoon डॉग से निकला हो, इस डॉग से ही ओरिजिनेट हुआ हो, ये लगाया जा रहा है अनुमान अभी। ये है raccoon डॉग, देख सकते हो आप इमेज में। ये लोमड़ी है ना जो उसी की प्रजाति का है, फॉक्स की जो फैमिली होती है उसी की प्रजाति का है। ये विंटर के दौरान ये हिबरनेट हो जाता है। हिबरनेट का मतलब सुस्त हो जाता है, एक तरह से छुप जाता है कहीं पे विंटर के दौरान जब सर्दियाँ आती हैं। दो टाइप की स्पीसीज पाई जाती है रैकून की, एक है ये, ये नाइक्टेरिटस प्रोसियोनाइड्स, और दूसरी है आपकी ये ये नाइक्टेरिटस पी विवेरिनस, ये नाम आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना जान लो कि ऐसी देखो, वैसे आपकी आंखों में बसा होना चाहिए कि पूछ ले कि एक लाइन में, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, कोरोना से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है यूपीएससी ने पहले भी। और ये ओरिजिनेशन का है कि कहाँ से कोरोना ओरिजिन हुआ, तो ये आपको याद होना चाहिए कि डॉग की प्रजाति हैं ये, raccoon dogs है जो, उसके ये स्पीसीज हैं, प्रजाति हैं। और जो ये raccoon dogs है ना, ओमनीवोर्स है। ओमनीवोर्स का मतलब सब कुछ खाता है, ये मांस भी खाता है, शाकाहारी मांसाहारी दोनों हैं, सब चीज़ें खाता है ये। और जो raccoon dogs है ये ओरिजिनली देखो ईस्ट एशिया में रहता है, या फिर आपके चाइना के पार्ट, कोरिया, जापान, यहाँ पे पाया जाता है। और यहाँ पे देखो raccoon dogs को ये तनुकी भी बोलते हैं, तनुकी या टनुकी इसकी प्रोनाउंसिएशन हो सकती है, तो ये भी आपको याद रखना, तनुकी क्या है, टनुकी क्या है। नेक्स्ट टॉपिक है Keibul Lamjao National Park, prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी देखो जो union minister for environment forest and climate change है, इस मंत्रालय ने मणिपुर को एडवाइस दी है कि भाई साहब इसके प्रोटेक्शन के लिए, कंजर्वेशन के लिए आप कुछ कदम उठाओ, जो नेसेसरी स्टेप्स हैं उनको उठाओ, वरना ये जो नेशनल पार्क है ये इसकी जो बायोडाइवर्सिटी है लॉस हो रही है, तो इसके प्रोटेक्शन के लिए आप कदम उठाओ, इसलिए न्यूज में आया। तो ये लोकतक लेक और Keibul Lamjao National Park कई बार इनसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है प्रीलिम्स में, बहुत बार पूछा है, और भी बहुत सारे जो स्टेट पीसीएस होते हैं उनमें भी पूछा जाता है। ये मणिपुर में पहले तो लोकेशन आपको याद रखनी है, किस तरह का दिखता है। ये है Keibul Lamjao National Park और ये लोकतक लेक है, लोकतक लेक का है ये जो फोटो दिखाई दे रहा है। लोकतक लेक में ना देखो ये जो घास दिखाई दे रही है, तैरती हुई घास, फ्लोटिंग ग्रास बोलते हैं इसे, फ्लोटिंग तैरती हुई ग्रास। ये देखो इस पे घर भी बने हुए हैं, ये बना हुआ है जो, जो ये मतलब लोगों के घर नहीं बने हुए इस पे, यहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने बना रखे हैं तो ताकि इसका देखभाल की जा सके, कंजर्वेशन की जा सके। तो ये जो ग्रास है, जो तैरती हुई ग्रास है, फ्लोटिंग ग्रास, इसको फुमडी बोलते हैं यहाँ पे, Phumdi, P H U M D Y M D I. तो ये फ्लोटिंग नेशनल पार्क पूरे वर्ल्ड का इकलौता फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जो लोकतक लेक में है, याद रखना है आपको। ये लोकतक लेक है, L O K T A K, Loktak lake है, और इकलौता पूरे वर्ल्ड में फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान। नेशनल पार्क को हिंदी में बोलते हैं नेशनल पार्क, पूरे वर्ल्ड में इकलौता, याद रखना है। लोकेशन मणिपुर की जो बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे लोकेटेड है। ये पार्क साउथ वेस्टर्न पार्ट में है लोकतक लेक के। लोकतक लेक बहुत बड़ी है, उसके साउथ वेस्टर्न पार्ट है जो, सॉरी यहाँ पे साउथ वेस्टर्न पार्ट में वहाँ पे लोकेटेड है। और जो ये फ्लोटिंग बायोमास है, जो इसका तैरता हुआ ग्रास वगैरह जो दिख रही थी, फुमडीज बोलते हैं उसको।
यहाँ पे देखो एक सनगाय पाया जाता है, हिरन, हिरन की प्रजाति है सनगाय हिरन, जिसे डांसिंग डियर भी बोलते हैं मणिपुर में, या brow antler deer, brow antler deer, Sangai deer या डांसिंग डियर। और ये एंडेंजर्ड स्पीसीज है। जो आईयूसीएन है उसकी जो कैटेगरी है उसकी एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। वेजिटेशन क्या क्या पाया जाता है, देखो ये वेटलैंड तो है ही, आर्द्र भूमि, पानी भरा हुआ है। टेरेस्ट्रियल भी पाया जाता है, थोड़ी घास है, पक्का भी वहाँ पे मकान वगैरह भी बनाया जा सकता है। एक्वाटिक तो है ही। और देखो ये रामसार साइट भी है। रामसार साइट, रामसार साइट क्या होती है आपको पता है, नहीं पता है तो इन्वायरमेंट की प्लेलिस्ट में देख सकते हो आप लेक्चर। नेक्स्ट टॉपिक है, और देखो ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है यूनेस्को की। नेक्स्ट टॉपिक है Kalanidhi award फॉर 2023। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है सिर्फ। एक कार्नेटिक वोकलिस्ट हैं जिन्हें पद्मश्री भी मिल चुका है, ये हैं बॉम्बे जयश्री, इनको दिया गया है ये अवार्ड Kalanidhi award 2023 का। कौन देती है इस अवार्ड को? इसे संगीता Kalanidhi award भी कहा जाता है या संगीत Kalanidhi award, क्योंकि म्यूजिक के लिए दिया जाता है, म्यूजिक को हिंदी में संगीत बोला जाता है, तो संगीत Kalanidhi award या सिंपल Kalanidhi award. मद्रास की अकेडमी है, मद्रास म्यूजिक अकेडमी, वो इस अवार्ड को देती है ईयरली, और ये कार्नेटिक म्यूजिशियन को दिया जाता है। देखो हमारे इंडिया में म्यूजिक को दो टाइप में बांटा गया है। नॉर्थ इंडिया में जो है वो आपका हिंदुस्तानी स्टाइल है, और साउथ इंडिया में जो उसको कार्नेटिक स्टाइल बोलते हैं। तो कार्नेटिक म्यूजिशियन जो है मेनली आपके तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, आपका कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, जो ये प्लेस है, यहाँ पे जो म्यूजिक है उसको कार्नेटिक स्टाइल म्यूजिक बोलते हैं। इनमें जो अच्छा काम करता है उसको ये अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है Saurashtra Tamil Sangam festival to be held in Gujarat. ये होने जा रहा है Saurashtra Tamil Sangamam. सौराष्ट्र Gujarat में है और तमिल, तमिलनाडु और सौराष्ट्र यानी कि Gujarat और तमिलनाडु की जो कल्चर है उसको मिक्सअप करने के लिए कि Gujarat के लोग तमिल की कल्चर के बारे में जानें और तमिल के लोग Gujarat की कल्चर के बारे में जानें, संस्कृति के बारे में जानें, उनके रहन सहन के बारे में जानें, इसके लिए फेस्टिवल हेल्ड किए जाते हैं, फेस्टिवल कराए जाते हैं। ये Gujarat में कराया जा रहा है। ये एक भारत श्रेष्ठ भारत जो स्कीम है गवर्नमेंट की, इसके अंदर ये कराया जा रहा है। ये Gujarat तमिलनाडु के लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे, तो ये Gujarat में होने जा रहा है। हम जानेंगे कि जो एक भारत श्रेष्ठ भारत जो स्कीम है, योजना है, अभियान है, इसके अंदर कई सारे स्टेट को ना आपस में जोड़ दिया गया है कि इस तरह से कि उनको, उनकी कल्चर को आपस में प्रमोट किया जाएगा। तो वो भी आपको याद रखना है कि इसमें इंगेजमेंट कौन-कौन से स्टेट को किया गया है। जो एक भारत स्टेट भा-, श्रेष्ठ भारत जो कैंपेन है, अभियान है या स्कीम है, इसके अंदर देखो तमिलनाडु को Gujarat के साथ नहीं जोड़ा गया है, तमिलनाडु को लद्दाख जम्मू कश्मीर के साथ जोड़ा गया है कि इनकी इंगेजमेंट बढ़ानी है। लेकिन अभी जो ये है Gujarat और तमिल संगम फेस्टिवल कराया जा रहा है ताकि तमिल और Gujarat की जो कल्चर है वो आपस में मिक्सअप हो सके, आपस में लोग जान सकें और इनका जो मेल मिलाप है बढ़ सके और जो नफ़रत होती है ना एक दूसरे के प्रति उसको मिटाया जा सके। इसमें देखो सोमनाथ टेम्पल है जो उसके, और रामेश्वर टेम्पल है तमिलनाडु में, सोमनाथ टेम्पल Gujarat है। इसकी हिस्टोरिक जो लिंक है उसको दर्शाया जाएगा इस फेस्टिवल में। थाउजेंड से ज़्यादा सौराष्ट्रियन यहाँ पे जो साउथ से आए थे, माइग्रेट किया था, Gujarat से कुछ लोग वहाँ पे हैं, तो इनकी तमिल कल्चर और सौराष्ट्र की जो कल्चर है उसको शोकेस किया जाएगा। इसमें देखो तमिल के एक टी एम सौंदरराजन प्लेबैक सिंगर हैं, ये भी देखो सौराष्ट्र से बिलोंग करते हैं, तो इनको भी यहाँ पे जो दिखाया जाएगा। तो हम जानते हैं कि जो एक भारत श्रेष्ठ भारत इंगेजमेंट मैट्रिक्स क्या है, जो स्टेट और यूनियन टेरिटरी के बीच में इंगेजमेंट कराती है, ये आपको याद रखना। मेनली है ना, हमें इसको पढ़ना है इसमें कि इसमें जो एक भारत श्रेष्ठ भारत जो है इसके अंदर कौन-कौन से स्टेट को जोड़ा गया है कि इसकी कल्चर को इसके साथ हम प्रमोट करेंगे। इसमें देखो Gujarat को छत्तीसगढ़ के साथ, Gujarat और छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की जो कल्चर है उसको आपस में प्रमोट किया जाएगा एक दूसरे स्टेट में। तमिलनाडु को जम्मू कश्मीर और लद्दाख से इंगेज किया गया है। तो इंगेजमेंट याद रखना, देखो पूछा जा सकता है मैच द फॉलोइंग में कि इंगेजमेंट किस स्टेट के किसके साथ है। पीसीएस में तो कई बार पूछा गया है, जब से लॉन्च किया स्कीम उसके बाद कई पीसीएस में पूछा जा चुका है ये। मध्य प्रदेश को मणिपुर और नागालैंड से मिक्सअप किया गया है, इंगेज किया गया है। हिमाचल प्रदेश को केरल से, महाराष्ट्र को उड़ीसा, उड़ीसा से, उत्तर प्रदेश को मेघालय अरुणाचल प्रदेश से, पंजाब को आंध्र प्रदेश से, गोवा को झारखंड से, लक्षद्वीप को आपके अंडमान निकोबार से, उत्तराखंड को कर्नाटक से, हरियाणा को तेलंगाना से, राजस्थान को असम से, दिल्ली को सिक्किम से, बिहार को त्रिपुरा मिजोरम से, चंडीगढ़ एंड पुदुचेरी को दादर एंड नागर हवेली दमन दीव। देखो इसमें मेनली क्या है, जैसे आप ये इंडिया का मैप देख रहे हो, वर्ल्ड मैप में ही देख लेते हैं हम इंडिया का मैप। जो ये वाले पार्ट है, नॉर्थ को साउथ से जोड़ा गया है, वेस्टर्न को इसमें जोड़ा गया है ईस्टर्न से, और जो सेंट्रल है उनको थोड़ा इन सेंट्रल ये वाला पार्ट है यहाँ से जोड़ा गया है, और ये वाले पार्ट हैं जो यहाँ पे इधर जोड़ा गया है। तो ये आपको इस तरह से याद रखने <coughs> मैप पे देख के। नेक्स्ट टॉपिक है Vaikom Satyagraha. Vaikom Satyagraha रिसेंटली न्यूज में है क्योंकि इसे 100 साल पूरे होने जा रहे हैं अगले साल जब ये स्टार्ट हुआ था। तो गवर्नमेंट इसका सैनिटरी सेलिब्रेशन करेगी, ऑर्गेनाइज करेगी केरल गवर्नमेंट।
तो इसलिए न्यूज़ में है, प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर वन के लिए भी। वाइकोम जो सत्याग्रह है ये 1924 से 25 के बीच में चला था। कहाँ पे? केरल में। केरल में त्रावनकोर जो रीजन है वहाँ पे ही चला था। ये एक टेम्पल एंट्री मूवमेंट था फॉर डिप्रेस्ड क्लास के लिए। जो डिप्रेस्ड क्लास है, जो वंचित तबके के लोग हैं, जो S C S T category में अभी जो आते हैं, उनको मंदिरों में घुसने की इजाज़त नहीं थी, तो उसके लिए ये मूवमेंट चलाया गया था। वहाँ पे जो केरल है, केरल में कोट्टयम डिस्ट्रिक्ट है, अभी फ़िलहाल की कोट्टयम डिस्ट्रिक्ट, पहले उसे त्रावणकोर के अंदर ही आता था, वो त्रावणकोर के अंदर, केरल का नाम भी पहले त्रावणकोर था। तो ये कोट्टयम डिस्ट्रिक्ट है जो केरल की, वहाँ पे ये शिव टेम्पल है, भगवान शिव का टेम्पल है, वाइकोम जगह है वहाँ पे। तो वहाँ से ये स्टार्ट हुआ था, ये जो प्रोटेस्ट है, सत्याग्रह है, जो Vaikom Satyagraha. इशू क्या था, क्योंकि जो देखो जो कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन बहुत होता था, जाति के आधार पर जो डिस्क्रिमिनेशन है, भेदभाव बहुत होता था केरल में, और वहाँ पे जो लोअर कास्ट हिंदू हैं उनको टेम्पल में इंटर करने की परमिशन नहीं थी। तो ये सत्याग्रह इसलिए ही चला था। इसमें जो लीडर थे, कौन-कौन से लीडर थे जिन्होंने चलाया था, लीड किया था, के केलप्पन है, टी के माधवन है, ये आपको लीडर याद होना चाहिए। पूछा जाता है ऐसे कि ये लीडर किससे रिलेटेड है, तो आपको याद होना चाहिए। इनमें से अधिकतर कांग्रेस के लीडर हुआ करते थे, कांग्रेस पार्टी के मेंबर हुआ करते थे। के Kelappan, T K Madhavan, Velayudha Menon, N Neelakantan Namboothiri, T R Krishna Swami Iyer. और देखो इसको श्री नारायण गुरु हैं, उन्होंने भी इसको सपोर्ट किया था, इस Vaikom Satyagraha को कोऑपरेट किया था। महात्मा गांधी ने भी सपोर्ट किया था इसको, महात्मा गांधी की गाइडेंस पे अपर कास्ट हिंदू ने भी सपोर्ट किया था इस सत्याग्रह को, Vaikom Satyagraha को, जो वाइकोम में स्टार्ट हुआ था। इसका इम्पैक्ट क्या हुआ था, प्रभाव क्या पड़ा था? इसका प्रभाव ये पड़ा था कि जो देखो केरल के उस टाइम पे राजा हुआ करते थे किंग, उन्होंने, किंग का नाम था महाराजा चिथिरा थिरुनल बाल, बाल बलराम वर्मा। इन्होंने क्या है, ये टेम्पल एंट्री प्रोक्लेमेशन जारी कर दिया 12 नवंबर 1936 को। टेम्पल एंट्री प्रोक्लेमेशन का मतलब ये था कि अब लोअर कास्ट को टेम्पल में घुसने दिया जाएगा, जो ये एंट्री बैन थी उसको हटा दिया, प्रतिबंध लगा दिया उस पर। नेक्स्ट टॉपिक है herSTART. ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, एथिक्स में या एसए में भी यूज किया जा सकता है। गवर्नमेंट ने न्यू प्लेटफॉर्म herSTART स्टार्ट किया है ताकि जो महिलाएं उद्योगपतियां, वुमेन एंटरप्रेन्योर्स, उनको देखो प्रमोट किया जाए, एनकरेज किया जाए, इसलिए चलाया गया है। तो क्या लक्ष्य है इसका, ये याद होना चाहिए। किसने चलाया है? गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट। फीचर क्या क्या है इसमें? एक herSTART इंक्यूबेटर होगा, जो स्टार्टअप इंक्यूबेटर है, वुमेन महिलाएं जो, उनको प्रमोट किया जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेशन लाने के लिए। herSTART एक्सीलरेटर है, ये प्रोग्राम है कि जो महिलाएं ऐसी हैं जो स्टार्टअप को लीड करती हैं, जिन्होंने स्टार्टअप चलाई हुई हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रभावित किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाए। मंथली अलाउंस भी दी जाएगी इसमें। जैसी महिलाएं जो स्टार्टअप चलाती हैं, कंपनी चलाती हैं, उनको बीस हज़ार दिया जाएगा मंथली अलाउंस एक साल तक इसमें।
नेक्स्ट टॉपिक है Tamil Nadu Kasanoi Erappila Thittam. ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और mains के लिए भी ये एग्जांपल यूज किया जा सकता है, एसए में भी। तमिलनाडु जो स्टेट है उसने देखो ट्यूबरक्लोसिस को ख़त्म करने के लिए ये इनिशिएटिव चलाया था। ट्यूबरक्लोसिस मतलब टीबी की जो बीमारी है उसको ख़त्म करने के लिए। टीबी की बीमारी क्या होती है, किस तरह से होती है, ये एक बैक्टीरिया से होती है, बैक्टीरियल बीमारी है और ये कम्युनिकेबल डिसीज है। अगर आप किसी को टीबी है उसके कांटेक्ट में आते हो तो आपको भी टीबी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो जो इनिशिएटिव है ये अप्रैल 2022 में लॉन्च किया था और ये 30 डिस्ट्रिक्ट में इम्प्लीमेंट किया, जिसमें 2500 से ज़्यादा पब्लिक हेल्थ केयर फैसिलिटी बनाई गई टीबी को रोकने के लिए। क्या अप्रोच थी इसमें? टीबी केयर अप्रोच थी। इसमें देखो पेशेंट्स को, को जो भी ज़रूरत है वो ज़रूरत के सामान दिए गए, अच्छे से डायग्नोसिस किया गया, जिस पे भी सकता कि इसको टीबी हो सकता है पता लगाया गया, जांच की गई, डायग्नोसिस किया गया। इसका इम्पैक्ट ये हुआ, देखो अप्रैल 2022 में 600 से भी, से भी ज़्यादा मरीज़ थे टीबी के तमिलनाडु स्टेट में, और अब जिस एरियाज़ में ये लागू किया गया तो दिसंबर 2022 में साढ़े तीन सौ से भी कम मरीज़ रह गए हैं, यानी कि बाकी के ठीक हो चुके हैं। तो टीबी को ठीक करने के लिए ये एक अभियान था। यही टॉपिक थे, कुछ एक दो टॉपिक हैं। एक देखो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी जो न्यूज़ में थी, ये याद रखनी है आपको। तृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है एक, तृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये त्रिपुरा में है, इसकी लोकेशन आपको याद रखनी है बस, तृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। तो यही टॉपिक थे आज के इम्पोर्टेंट।